बात Australia Schooling Visa की करेंगे तो पहले भी हमने चाहे इस पर कई वीडियोस बनाई है, लेकिन हम भी चाहते हैं कि जो ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स अवेयर हो सके कि किस तरह से हम अपने बच्चे को Australia Schooling Visa के लिए अप्लाई करवा सकते हैं, क्या-क्या बेनिफिट्स आगे चलकर आपको इसके ज़रूर मिल सकते हैं, क्योंकि आजकल हम सब जानते हैं कि पेरेंट्स भी कहीं ना कहीं ये चाहते हैं कि हम अपने बच्चों को अब्रॉड सेटल करें और उसमें सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस ज़रूर ऑस्ट्रेलिया को दिखती है। चाहते हैं Students के हमारे बच्चे जो हैं ऑस्ट्रेलिया जाएँ पढ़ाई के लिए, अच्छी पढ़ाई है और फ्यूचर के लिए भी बहुत सारी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ ज़रूर मिलती हैं। तो Australia Schooling Visa को लेकर कुछ खास बातें आज की वीडियो में शामिल करने जा रहे हैं जो बहुत ही खास रहने वाली है उन सभी पेरेंट्स के लिए जो अपने बच्चों को Australia Schooling Visa के लिए उसकी प्रोफाइल को लगाना चाहते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं हरजोत कौर और डिटेल में ये पूरी जानकारी आपके साथ शेयर करेंगे Navigators Overseas से visa expert Mrs Veena Goyal ma'am. बहुत बहुत स्वागत है मैम, नमस्कार।
नमस्कार।
तो आपको बता दें Navigators Overseas जो कि पिछले 27 सालों से इस फील्ड में काम कर रहे हैं, कई Students को अच्छी गाइडेंस देकर उनकी मनचाही मंजिल तक पहुंचाया है। चाहे किसी भी कंट्री में वो अप्लाई करना चाहते थे, उनको सही ऑप्शंस बताकर सही गाइडेंस के साथ सही डिसीजन Students ने लिया और आज वो अपने लाइफ में अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ के साथ आगे बढ़ चुके हैं। तो मैम ज़रूर आज हम जैसे बात Australia Schooling Visa की कर रहे हैं, तो पहले तो ये ज़रूर बताइए Australia Schooling Visa पर आज के टाइम पर फोकस करना क्यों ज़रूरी है और आगे चलकर इसके क्या-क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं पेरेंट्स को और उनके बच्चों को।
हरजोत देखो, पेरेंट्स जो हैं वो चाहते हैं कि हमारा बच्चा एक अच्छी एजुकेशन ले।
जी।
अगर वो इंडिया में भी कहीं हॉस्टल में पढ़ाते हैं तो आजकल हॉस्टल जो भी एक अच्छी लोकेशन पे अच्छी जगह हैं, इंटरनेशनल स्कूल्स हैं, तो वो बहुत एक्सपेंसिव हैं।
हम्म।
और मेरे ख्याल उतनी ही वैल्यू में, उतने ही फीस में ये ऑस्ट्रेलिया जाके पढ़ सकते हैं Students. और साथ में पेरेंट्स भी अगर चाहें एज ए गार्जियन उनके साथ वो जा सकते हैं डिपेंडेंट visa पे उनके टेक केयर करने के लिए। अब Schooling Visa बच्चे को, अगर बच्चा, मैं कहती हूँ seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh किसी भी क्लास में है और आपकी अगर पॉकेट अलाउ करती है तो आप ज़रूर उसको भेजिए। वहाँ जो स्टूडेंट है वो मल्टी कल्चर एनवायरनमेंट में रह के पढ़ाई कर रहा है, वो बहुत सारे Students के साथ पढ़ रहा है और उनके साथ वो मतलब काफ़ी कुछ सीख रहा है, कल्चर एक्सचेंज हो रहा है।
हम्म।
और अगर मान लीजिए इनका जो है मतलब मोटिव ही यही है कि हमने जो है हायर स्टडीज़ जो है ऑस्ट्रेलिया से करानी है, यूनिवर्सिटी से करानी है, तो आज के दिन आप देखो कि जो बच्चे universities में या कॉलेजेस में लगा रहे हैं, उनका रिजेक्शन रेट बहुत है, लेकिन स्कूलिंग सक्सेस रेट ज़्यादा है।
हम्म।
उसका रीज़न एक ये भी होता है कि स्कूलिंग का जो बच्चा है वो वहाँ के कल्चर में और वहाँ गाँव मतलब वहीं के एनवायरनमेंट में पढ़ रहा है, तो शायद कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलियन वैल्यूज़ को सीख गया है।
हम्म।
और जो बड़ा होके बच्चा रूरल area से हमारा जा रहा है वो शायद उतना अभी सीखा नहीं है, वो उनके लिए अंडर ग्रैड बच्चों की कई बार प्रॉब्लम्स आती है।
हम्म।
तो वो चाहते हैं स्कूलिंग में आके वो अपने आप को यहाँ के हिसाब से थोड़ा सा ढाल लें, बच्चे थोड़ा सा वहाँ मोल्ड हो जाते हैं एंड वो उनके लिए एक एसेट हो जाते हैं।
जी।
अगर हम बात करें तो विक्टोरियन स्कूल की तरफ से हम अथॉराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव हैं। जितने विक्टोरिया में स्कूल्स हैं, मेलबर्न के आसपास जो विक्टोरिया का area, वो सारे गवर्नमेंट स्कूल्स हम रिप्रेजेंट करते हैं। अगर इनकी इंक्वायरी कहीं भी विक्टोरिया गवर्नमेंट को जाएगी वो हमें ही आती है। और फीस बहुत कंफर्टेबल है, जित छोटी क्लास की फ़ीस कम है, जितनी क्लास बढ़ती जाती है थोड़ी सी बढ़ती जाती है, हज़ार दो हज़ार डॉलर पर क्लास के हिसाब से। एंड इनको जो है सिक्स मंथ की फ़ीस ही पहले देनी है, कोई ज़्यादा नहीं है। मैं क्या पाँच छः लाख रुपया स्टार्टिंग में पड़ेगी, डिपेंड करता है बाकी क्लास के ऊपर।
जी।
जो लास्ट थ्री क्लास की मार्कशीट जाएगी, मान लीजिए बच्चा जा रहा है टेंथ में, तो ए सेवन्थ एट्थ नाइन्थ की मार्कशीट हमें चाहिए, बर्थ सर्टिफिकेट चाहिए, फाइनेंशियल्स चाहिए और इनकम टैक्स रिटर्न्स, मतलब इनकम कैसे है, पेरेंट्स अफोर्ड कर सकते हैं स्टडीज़ की नहीं कर सकते हैं। उसके बाद स्कूल की सिलेक्शन दी जाती है, कौन से area में वो स्कूल चाहते हैं। फिर उसके बाद एक बड़ी सी लिस्ट कोर्स की आती है कि कौन से कोर्स जो है पेरेंट्स जो है चूज़ करना चाहते हैं बच्चे के लिए, उस हिसाब से वो अपना कोर्स चूज़ करते हैं।
जी।
दैट मीन्स पेरेंट्स की इन्वॉल्वमेंट उतनी ही रहती है बच्चे के साथ, क्योंकि बच्चा भी छोटा है, तो वो कोर्स की लिस्ट भेजेंगे आपको, इनमें से कौन से सब्जेक्ट्स चूज़ करने हैं, कौन से area में स्कूल चाहिए। और गवर्नमेंट स्कूल है तो फीस भी बहुत ज़्यादा नहीं है एंड लिविंग एक्सपेंसेस और फीस आपको शो करनी ही करनी है, प्लस आप अपने इनकम ज़रूर शो करेंगे अगर आपको सक्सेसफुल visa चाहिए।
जी।
और अगर पेरेंट्स साथ में जाना चाहते हैं तो वो अपना आ, जो डिपेंडेंट visa या गार्जियन visa है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। नो डाउट उनके अगर रिलेटिव बाहर रहते हैं तो पेरेंट्स ना चाहें तो वो नहीं जाएं, क्योंकि जो रिलेटिव्स हैं वो भी आ, उनको बुला सकते हैं। रिलेटिव्स को अपनी पीसीसी पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट देना होता है, क्योंकि बच्चा छोटा है तो छोटे बच्चे को गार्जियन ज़रूरी है, गार्जियन अपॉइंट करना होता है, उसके बिना वो जा नहीं सकते हैं।
जी। जी, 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 बिल्कुल। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि बहुत सारे पॉइंट्स जो आपके डाउट थे उसकी क्लैरिटी आप सभी को ज़रूर मिल चुकी है। लेकिन फिर भी कोई सवाल हो, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं अपनी प्रोफाइल को लेकर, ज़रूर अपने बच्चे की प्रोफाइल को लेकर डिस्कस करना चाहते हैं आगे चलकर, तो जो नंबर है Navigators Overseas का, इस नंबर पर आप कॉल करें, पूरी जानकारी लें, सही टाइम पे सही डिसीजन के साथ आगे बढ़ें। बहुत बहुत थैंक्स मैम, आपने आज एक बार फिर से Australia Schooling Visa को लेकर काफ़ी क्लैरिटी दी है हमारे सभी दर्शकों को, और आगे भी हम इसी तरह से और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आते रहेंगे। फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त। Thank you so much.
Thank you.